हेलो एवरीवन, एंशिएंट इंडिया देख रहे हैं हम लोग। लूसेंट की जो जनरल नॉलेज की बुक है इंग्लिश वाली, ये बुक देख लो आप। और न्यू एडिशन से कर रहे हैं हम लोग तो कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। अगर आपके पास बुक है तो आप ज़रूर मिलाओ, बुक नहीं है तो कोई बात नहीं, सारा कवर करेंगे, कुछ भी नहीं छूटेगा। हिस्टोरिकल सोर्सेज देख रहे थे हम लोग और उसमें आज मौर्यन इंस्क्रिप्शंस देखेंगे। आप हिस्टोरिकल सोर्सेज की अगर बात करो तो इसको दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, लिटरेरी सोर्स और आर्कियोलॉजिकल सोर्स। लिटरेरी सोर्स हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं और आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज जो है वो अभी देख रहे हैं। इसमें से origin and development of Indian archaeology की अगर बात करें तो ये हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं। और काइंड्स ऑफ आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज देख रहे थे, जिसमें कि आप इसको तीन पार्ट में डिवाइड करोगे आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज को, इंस्क्रिप्शंस, देन कॉइन्स और मॉन्यूमेंट्स। ठीक है, तो इंस्क्रिप्शंस अभी देख रहे हैं हम लोग, कॉइन्स मॉन्यूमेंट्स बाद में देखेंगे। इंस्क्रिप्शंस में फॉरेन इंस्क्रिप्शंस और इंडिजीनियस इंस्क्रिप्शन दो पार्ट में डिवाइड करते हैं इसको, जिसमें से कि फॉरेन इंस्क्रिप्शन हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं। अगर आपने ये सारी जो चीज़ें मैं बोल रहा हूँ कि देख चुके हैं, नहीं देखा आपने तो इसी वीडियो मतलब इसी चैनल पे आपको वीडियो मिल जाएगा, प्लेलिस्ट मिल जाएगा इंडियन हिस्ट्री का, उसको आप देख लो पहले तो ज़्यादा बेटर होगा। इंडिजीनियस इंस्क्रिप्शंस की अगर बात करें तो उसको दो पार्ट में देखेंगे हम लोग, एक तो नॉर्थ इंडियन इंस्क्रिप्शंस और दूसरा साउथ इंडियन। ठीक है, जो साउथ में अवेलेबल है उसको साउथ इंडियन इंस्क्रिप्शंस, जो नॉर्थ में अवेलेबल है वो नॉर्थ इंडियन इंस्क्रिप्शंस। तो नॉर्थ वाला देख लेते हैं पहले। नॉर्थ इंडियन जो इंडिजिनस इंस्क्रिप्शंस है, ऑब्वियस है इंडिया में तो इंडिजिनस इंस्क्रिप्शन ही होगा, तो वो कौन कौन से हैं। मौर्यन पीरियड में जो अवेलेबल था तो मौर्यन इंस्क्रिप्शंस हो गया, पोस्ट मौर्यन में जो अवेलेबल था post Mauryan inscriptions, then Gupta period में जो इंस्क्रिप्शंस लिखे गए थे वो गुप्ता पीरियड के इंस्क्रिप्शंस हो गए, और लेटर इंस्क्रिप्शंस, ये चार पार्ट में देखेंगे। तो अभी हम लोग इंस्क्रिप्शंस में नॉर्थ इंडियन इंस्क्रिप्शंस में मौर्यन इंस्क्रिप्शंस देखेंगे, जो भी इंस्क्रिप्शंस लिखा गया था मौर्यन टाइम पे और मौर्यन पीरियड में, उसके बारे में। ठीक है, ये स्ट्रक्चर एक्चुअली मैं दिखा देता हूँ ताकि मैं वीडियो को रिलेट कर सकूँ, जो छोटे छोटे वीडियो बनाता हूँ तो टॉपिक रिलेट हो पाए, मैं कहाँ बता रहा हूँ ये समझ पाओ आप, इसलिए ये स्ट्रक्चर मैं सारा शॉर्ट में दिखा देता हूँ। ठीक है, तो आप इसे को रिलेट कर पाओगे और चीज़ों को समझ पाओगे कि हाँ हम लोग कहाँ पढ़ रहे हैं और कहाँ देख रहे हैं। ठीक है, तो इसलिए ये दिखाना आई थिंक मेरे ख्याल से ज़्यादा बेटर होता है। बाकी आप बता सकते हो, आपको अगर कुछ ऐसा लगे बताने लाइक। इंडियन इंडिजिनस इंस्क्रिप्शंस की बात कर रहे थे हम लोग, तो इसमें देखोगे आप कि कुछ स्कॉलर की अगर बिलीव करें, पहले थोड़ा इंट्रो देख लेते हैं इंडिजिनस इंस्क्रिप्शंस के बारे में। तो कुछ स्कॉलर ऐसा बिलीव करते हैं कि ये इंस्क्रिप्शन लिखने की जो परंपरा है इंडिया में वो स्टार्ट हुआ अशोका के पहले, मतलब मौर्यन किंग थे अशोका, उनके पहले। बट और उसके लिए वो दो इंस्क्रिप्शन भी प्रेजेंट करते हैं एज अ प्रूफ दिखाते हैं वो कि देखिए मौर्यन किंग जो थे अशोका, उससे उनसे पहले भी इंस्क्रिप्शन की परंपरा काफ़ी थी, ठीक है। तो उसमें से एक है पिपरावा बुद्धिस्ट इंस्क्रिप्शन आप देखोगे, जो कि सिद्धार्थनगर एक डिस्ट्रिक्ट है यूपी की, उत्तर प्रदेश की, उसको ये लोग प्रेजेंट करते हैं। फिफ्थ सिक्स फिफ्थ और फोर्थ सेंचुरी बीसी में का ये इंस्क्रिप्शन है, ठीक है। दूसरा है बरली इंस्क्रिप्शन, जो कि अजमेर डिस्ट्रिक्ट राजस्थान की है, ठीक है। तो दो इंस्क्रिप्शन एज अ प्रूफ ये लोग देते हैं, बोलते हैं कि अशोका के टाइम से पहले जो इंस्क्रिप्शन का ट्रेडिशन था वो था। कुछ स्कॉलर कह स्कॉलर कहते हैं कि नहीं, ऐसा नहीं, मतलब इंस्क्रिप्शन लिखने की जो परंपरा है वो अशोका जो थे मौर्यन किंग उनके साथ स्टार्ट हुआ है, ठीक है। ये अशोका के बारे में अगर आप मतलब कंफ्यूज हो रहे हो या मौर्यन किंग के बारे में, तो मौर्यन के बारे में हम लोग पढ़ेंगे मौर्यन पीरियड में, तो डिटेल में देखेंगे कि अशोका कौन थे। ऐसे आपने नाम तो सुना ही होगा अगर आप कुछ नहीं जानते हो इनके बारे में तो। तो ये चीज़ें थी, ठीक है। बाकी आगे देख लेंगे अगर कोई डाउट होता है तो। अशोका, मौर्यन पीरियड, ये सब सारी चीज़ें पढ़नी है हम लोगों को। गोल्डन अब मैटर जो भी हो, स्कॉलर अलग अलग बिलीव रखते हैं, बट मैटर जो भी हो, आप देखोगे कि गोल्डन पीरियड की अगर बात करी जाए जिसमें कि इंस्क्रिप्शन लिखने की परंपरा काफ़ी फली फूली इंडिया में, तो वो ऐसा देखा जाता है कि वो मौर्यन किंग अशोका के टाइम से ही ऐसा है, ठीक है। तो आप देखोगे कि अगर आप लास्ट वीडियो में, अगर आप लास्ट वीडियो आपने देखा होगा तो उसमें हम लोग देखे थे कि ईरानियन इंस्क्रिप्शन जो था वो पहला फॉरेन इंस्क्रिप्शन था जिसमें जिसको कि डेसिफर किया गया, ठीक है, जो कि इंडिया के बारे में बताता है। इसी तरह इंडिजिनस इंस्क्रिप्शंस के अमोंग अगर देखा जाए तो फर्स्ट डेसिफर्ड इंस्क्रिप्शन जो है वो कौन हो जाता है, अशोकन इंस्क्रिप्शंस, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। अशोकन इंस्क्रिप्शंस की अगर बात करें तो इसको डेसिफर किया गया था अठारह में, किसके द्वारा, जेम्स प्रिंसेप के द्वारा। ये भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है एग्जाम में कि मतलब अशोकन इंस्क्रिप्शन को किसने डेसिफर करा, तो जेम्स जेम्स प्रिंसेप जो थे ये इनका काफ़ी अच्छा कंट्रीब्यूशन रहा। एक सिविल सर्वेंट थे और ये जो थे ईस्ट इंडिया कंपनी में मतलब एम्प्लॉय थे बंगाल में, ठीक है। आगे देख लेते हैं नॉर्थ इंडियन इंस्क्रिप्शंस में हम लोग मौर्यन इंस्क्रिप्शन में देख रहे हैं, जिसमें कि अशोकन इंस्क्रिप्शंस देखेंगे, ठीक है। तो इसके बारे में, अशोकन इंस्क्रिप्शंस के बारे में इसमें ब्रीफ में आपको देखना है क्या क्या उसकी कुछ इंपॉर्टेंट जो चीज़ें थी, ठीक है। बाकी अगर डिटेल में हम लोगों को आगे देखना है, यहाँ पे दिया भी नहीं है उतना इन्फॉर्मेशन लूसेंट में, बट जब मौर्यन पीरियड पढ़ेंगे उस टाइम पे अशोका के बारे में जब देखेंगे तो उसमें काफ़ी डिटेल में दिया हुआ है अबाउट अशोकन इंस्क्रिप्शंस, ठीक है। तो उस टाइम पे डिटेल में देखेंगे, अभी शॉर्ट में जो इन्फॉर्मेशन दिया है उसको देख लेते हैं। पॉइंट वाइज दिया हुआ है कि आ, मतलब अशोकन इंस्क्रिप्शन की अगर बात करें तो अभी तक लगभग चालीस जो है अशोकन इंस्क्रिप्शंस वो खोजा जा चुका है, ठीक है।
और इनके इंस्क्रिप्शंस में अगर क्वींस की बात करें तो करुवकी, सिर्फ करुवकी का मेंशन किया गया है और चिल्ड्रन में अगर बात करें तो तेवर, ठीक है। ये छोटी-छोटी जो भी इंफॉर्मेशन है देख लेंगे शॉर्ट में। बाकी अशोकन इंस्क्रिप्शंस की अगर बात करें तो इसमें कुछ वर्ड जो है जैसे पसंद यूज किया गया है संप्रदाय के लिए, संप्रदाय के लिए, संप्रदाय मतलब होता है कम्युनिटी, ठीक है। और बम्भन, बम्भन जो है इस ब्राह्मण के लिए यूज किया गया है। और निग्रथ जो है कि निग्रंथ या फिर जैन, जैन आप बोल सकते हो, जैन के लिए यूज किया गया है, ठीक है। जैन धर्म हुआ करती थी। तो ये मतलब इंस्क्रिप्शन अगर आप लिख रहे हो, जैसे इन्होंने रॉक पे कुछ लिखा तो उस टाइम पे ये जो वर्ड यूज करते थे उसमें कुछ कुछ थोड़ा थोड़ा अंतर था, उसको यहाँ पे दिया गया है। जैसे ऑलरेडी हम लोग देख चुके, पसंद हो गया या फिर बम बम हो गया ब्राह्मण के लिए, या निर्ग्रंथ हो गया जैन के लिए, ठीक है। आगे देख लेते हैं। भबरू इंस्क्रिप्शंस एक अशोका का है जिसमें कि आपको ये ओनली अशोकन इंस्क्रिप्शन है जिसमें बॉस्ट्रोफेडन मतलब आपको स्क्रिप्ट देखने को मिलेगा, ठीक है। तो बॉस्ट्रोफेडन स्क्रिप्ट जो है वो बाई डायरेक्शनल होता है, बाई डायरेक्शनल स्क्रिप्ट आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि बाई डायरेक्शनल का क्या मतलब हुआ, पहले वो राइट से लेफ्ट लिखा जाता था और उसके बाद फिर लेफ्ट से राइट लिखा जाता था, ठीक है, अल्टरनेट लाइंस में। तो अल्टरनेट लाइंस में आप देखोगे कि स्टार्टिंग हुआ राइट से, लेफ्ट में ख़त्म हुआ, फिर लेफ्ट से, ऐसा नहीं कि फिर राइट से नहीं लिखते थे, फिर लेफ्ट से ही उसको लिखते हुए आते थे, ठीक है। तो ये था मतलब बोस्ट्रोफोडन फेडॉन में, ठीक है, फेंडॉन, ठीक है। आगे देख लेते हैं। एक्चुअली ये बॉस्ट्रोफेडन जो है, फेंडॉन जो है, ये इसको बैलमुत्ती भी कहते थे, ठीक है। नाम से ही क्लियर है, मतलब इसको like piece of an ox, तो आप समझ ही रहे हो, तो इसको बैलमुत्ती भी कहते थे। आगे देख लेते हैं येरा गुड्डी इंस्क्रिप्शंस, ठीक है। ये कहाँ पड़ता है, आंध्र प्रदेश में आपको देखने को मिलेगा ये। और इसमें जो है ब्राह्मी स्क्रिप्ट यूज किया गया है, लेकिन वो राइट से लेफ्ट यूज किया गया है, ठीक है। ब्राह्मी स्क्रिप्ट जो है वो लेफ्ट से राइट डायरेक्शन में सिर्फ लिखा जाता है, बट इसमें आप देखोगे येरा गुड्डी इंस्क्रिप्शंस में तो आपको ब्राह्मी, ब्राह्मी स्क्रिप्ट मिलेगा, बट वो राइट से लेफ्ट लिखा गया, ठीक है। तो ये भी ऑप्शन में यूज किया जा सकता है कि येरा गुड्डी में ब्राह्मी स्क्रिप्ट लिखा गया है जो कि लेफ्ट टू राइट है, ऐसा मतलब ऑप्शन में थोड़ा सा चेंज करके दे सकते हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि ब्राह्मी स्क्रिप्ट तो लेफ्ट से राइट ही लिखा जाता है सिर्फ, लेकिन येरा गुड्डी में ये राइट से लेफ्ट लिखा गया है, ठीक है। आगे देख लेते हैं। ये मतलब आपको येरा गुड्डी इंस्क्रिप्शन का एक झलक है, तो आप देख लो। ऐसे मतलब रॉक होता था उस पर लिख लिखवाते थे कुछ, ठीक है, किसी चीज़ के लिए, जैसे राजा हैं तो अवेयरनेस फैलाने के लिए तो कुछ लिखते थे। तो वो मतलब बुद्धिज़्म के काफ़ी मतलब बुद्धिस्ट फॉलो करते थे, बुद्धिज़्म जो रिलीजन था, तो उसके प्रचार के लिए भी उन्होंने बहुत सारी इंस्क्रिप्शंस लिखी। तो उसमें आप देखोगे कि कुछ चीज़ें मतलब वो लिखते थे ताकि लोग जान सके उनको, उनके बारे में वो जो प्रचार करना चाहते हैं। तो ये सारी चीज़ें थी। बाकी देख लेते हैं आगे, ठीक है।
ये फोर अशोकन इंस्क्रिप्शंस आपको देखने को मिलेगा, जो कि कौन से कौन से है, मस्की, गुर्जरा, नित्तूर और उदय उदयगोलम, ठीक है। तो ये इंस्क्रिप्शन जो है इसमें आप देखोगे कि अशोका जो है खुद को अशोका बोल रहे हैं, ठीक है। एक्चुअली अशोका का जो नाम था तो थोड़ा थोड़ा वेरी करता है, कहीं मतलब नाम में अंतर हो सकता है, अपने आप को कुछ टाइटल जनरली राजा लोग टाइटल ले लिया करते थे, तो उससे उस हिसाब से देखोगे तो फोर इंस्क्रिप्शन जो मस्की, गुर्जरा, then नित्तूर और वेडेंगोलम, ये जो है इसमें आपको देखने को मिलेगा कि अशोका खुद को अशोका कहते थे, ठीक है, खुद के लिए अशोका नाम यूज किया था उन्होंने। और भब्रू इंस्क्रिप्शन की अगर बात करें, भब्रू इंस्क्रिप्शन, तो उसमें अशोका ने मतलब वो जो लिखा उन्होंने, तो वो ऐसा ओनली इंस्क्रिप्शन है जिसमें उन्होंने अपने मतलब खुद के लिए कौन सा नाम यूज किया, मगधिराज, ठीक है। मगधिराज का मतलब होता है राजा ऑफ मगध। मगध जो आ, मतलब रीजन हुआ करती थी, तो उसके राजा इन्होंने उसमें मतलब लिखा मगधिराज, ठीक है। तो ये भी ध्यान में रखना है, बबरू इंस्क्रिप्शंस में सिर्फ मग बबरू में ही यूज किया गया है मगधिराज। तो कुछ कुछ टाइटल ले लिया करते थे राजा लोग, तो इसीलिए इसमें मतलब छोटा छोटा इन्फॉर्मेशन है वो देख लेते हैं। अशोकन जो है जूनागढ़, अशोकन जूनागढ़ जो कि गिरनार मेजर रॉक एडिट के बारे में देख लेते हैं। ये क्या है, जिसमें इस इंस्क्रिप्शन में क्या हुआ, लेटर साका रूलर जो थे रुद्रदमन, उनके बारे में आपको देखने को मिलेगा। गुप्ता रूलर स्कंद गुप्त के बारे में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो मतलब वो लोग भी अपना जो इंस्क्रिप्शन होता था, जैसे मान लो अशोका ने लिख दिया, ठीक है, अशोका ने इंस्क्रिप्शन लिख डाली एक रॉक पे, तो ऐसा भी तो हो सकता है कि अशोका के बाद जो राजा आएंगे हो सकता है वो उसी रॉक पे कुछ लाइन ऐड कर दें, ठीक है। तो इस तरह से आप देखोगे कि जूनागढ़ जो अशोकन इंस्क्रिप्शंस है उसमें आपको साका रूलर रुद्रदमन की भी इंस्क्रिप्शंस दिखेगी और गुप्ता रूलर स्कंदगुप्त की भी इंस्क्रिप्शंस मिलेगी, ठीक है। बाकी रुद्रदमन, स्कंदगुप्त जो भी है, साका रूलर या गुप्ता रूलर, इनके बारे में आगे पढ़ना है तो उस टाइम पे देखेंगे डिटेल में। अगर आपको इनके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है तो कोई बात नहीं है, आगे देखना है, ठीक है। ये आप देखोगे कि जूनागढ़ की ये, एक मिनट क्लियर कर दूँ, हाँ, जूनागढ़ की ये जो मतलब रॉक एडिक्ट है इसको संभाल के रखा गया। तो ये देख लो, मतलब एक आइडिया के लिए मैं दिखा दे रहा हूँ इंस्क्रिप्शंस, बाकी आगे डिटेल में पढ़ेंगे। लोकेशन, ऐसे लोकेशन तो यहाँ पे भी देख लेते हैं कहीं कहीं जहाँ पे दिया हुआ है, और प्लस फिगर देख लेते हैं तो थोड़ा क्लियर रहेगा कि हाँ रॉक बोले तो मतलब रॉक पे लिखते थे तो रॉक इंस्क्रिप्शंस हो गया, ठीक है। बाकी पिलर पे लिख दिया तो पिलर इंस्क्रिप्शंस हो गया, अगर उन्होंने केव में लिख डाली तो केव इंस्क्रिप्शंस हो गया। तो ये मतलब जहाँ पे लिखते थे उस हिसाब से इंस्क्रिप्शंस का नाम थोड़ा सा चेंज हो जाता था। जैसे ये देख लो आप, अशोकन इलाहाबाद पिलर एडिक्ट, तो ये क्या है, पिलर पे लिखा गया था, ठीक है। पिलर आप समझ ही रहे हो, पिलर पे लिखा गया था। इसी तरह आ, मतलब रॉक पे लिख दिया था, रॉक इंस्क्रिप्शंस। तो देख लेते हैं अशोकन पिलर इंस्क्रिप्ट एडिक्ट के बारे में। ये क्या है, इस इंस्क्रिप्शन पे चार पर्सन का मतलब नाम लिखा हुआ है, इंस्क्राइब किया हुआ है। तो वो कौन कौन है? अशोका, देन करुवकी, समुद्रगुप्त और जहांगीर, ठीक है। तो ये चार पर्सन का नाम इस पर इंस्क्राइब्ड है, लिखा हुआ था, तो मैंने मतलब छोड़ेंगे नहीं एक लाइन भी, ठीक है। अभी डिटेल में हम लोग देख रहे हैं लूसेंट को, फिर मतलब पूरा कंप्लीट कर लेंगे, उसके बाद फिर शॉर्ट में आ, मतलब जब रिवीजन की बात आएगी तो मैं रिवीजन का भी शॉर्ट में जो जो इम्पोर्टेंट होगा वो आ, मतलब उसको लेकर के शॉर्ट में कवर कर लेंगे, ठीक है। एक रिवीजन वीडियो भी देख लेंगे, ठीक है। बाकी अभी देखते हैं फर्स्ट डिस्कवर्ड इंस्क्रिप्शंस की अगर बात करी जाए तो वो कौन सी है? वो है मेरू दिल्ली पिलर एडिक्ट, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। फर्स्ट जो डिस्कवर्ड इंस्क्रिप्शन थी अशोका की वो कौन है? मेरू दिल्ली पिलर एडिक्ट है, जिसको डिस्कवर किया गया था 1750 एडी में, किसके द्वारा? तो जोसेफ टेफेनथेलर, ठीक है। ये कौन थे? ये एक यूरोपियन थे, यूरोपियन जी जीसेट मिशनर्स या फिर ये ज्योग्राफर भी थे, ठीक है। तो इन्होंने करा था। ये देख लो आप, जैसे इलाहाबाद पिलर एडिक्ट की बात कर रहा था मैं, तो इसमें क्या है, पिलर पे लिखा जाता है। ये फिगर में आप देखोगे तो इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। ये इलाहाबाद का पिलर इंस्क्रिप्शन है, ठीक है। ये कुछ कुछ इस पर इंस्क्राइब किया गया है। आगे देख लेते हैं। जनरली जो है मतलब अशोकन इंस्क्रिप्शंस की बात करें तो जनरली ये ब्राह्मी स्क्रिप्ट और प्राकृत लैंग्वेज में लिखा जाता था। देखो लैंग्वेज और स्क्रिप्ट में अंतर क्या है कि लैंग्वेज जो है वो बोलचाल के मतलब शैली में हम लोग यूज करते हैं। जैसे आप ए, कोई चीज़ जैसे हिंदी आप बोल रहे हो, ठीक है, तो हिंदी क्या हो गया, ये लैंग्वेज हो गया। बट स्क्रिप्ट क्या है, ये सेट ऑफ सिम्बॉल्स या फिर कैरेक्टर बोल सकते हो, कैरेक्टर का कलेक्शन होता है, ठीक है, उसको यूज करते हैं, उसको लिखते हैं, ठीक है। बट पढ़ने के टाइम लैंग्वेज में उसको बोला जाता है। तो कम्युनिकेशन के फॉर्म में अगर यूज कर रहे हो तो वो लैंग्वेज हो गया, और लिख रहे हो तो उसके लिए के लिए बाकी स्क्रिप्ट और लैंग्वेज में यही छोटा सा अंतर है, ठीक है। आगे देख लेते हैं। प्राकृत जो है जनरली देखा जा, गया है कि अशोकन इंस्क्रिप्शंस में प्राकृत लैंग्वेज यूज किया जाता था जनरली, ठीक है। बट अगर स्क्रिप्ट की बात करी जाए तो स्क्रिप्ट वेरी करता था रीजन टू रीजन। जैसे ब्राह्मी स्क्रिप्ट आपको ईस्टर्न इंडिया में देखने को मिलेगा, खरोष्ठी स्क्रिप्ट जो है वो आपको वेस्टर्न इंडिया में देखने को मिलेगा, और ग्रीक और अरमाइक जो है स्क्रिप्ट ये आपको कहाँ देखने को मिलेगा, वेस्टर्न इंडिया में, ठीक है। तो स्क्रिप्ट वेरी करता था, और लैंग्वेज की अगर बात करें तो प्राकृत लैंग्वेज में लिखा गया है। तो आपको ये ध्यान में रखना है कि लैंग्वेज की बात करी जाए तो प्राकृत आ, मतलब अशोकन इंस्क्रिप्शन जो है प्राकृत में जनरली लिखा जाता था, ठीक है। आगे देख लेते हैं।
आगे है कि मनसेरा या फिर शाह बजगड्डी, ठीक है, तो ये दोनों का है, ये पाकिस्तान में आपको देखने को मिलेगा ये दोनों इंस्क्रिप्शंस। ये खरोस्ती स्क्रिप्ट में लिखा गया है, जिसका, जिसको क्या राइट से लेफ्ट लिखा, मतलब लिखा जाता है, ठीक है। खरोस्ती स्क्रिप्ट की अगर बात करें तो खरोस्ती स्क्रिप्ट इसमें यूज किया गया है इस इंस्क्रिप्शंस में, दो इंस्क्रिप्शंस है, ठीक है, मनसेरा और शाहबज गद्दी, ठीक है। आगे देख लेते हैं सारा ए कुना, ठीक है, सारा ए कुना इंस्क्रिप्शन जो है ये आपको कंधार अफगानिस्तान में देखने को मिलेगा। ये ग्रीक और अरमाइक स्क्रिप्ट में लिखा गया है, ठीक है, इसमें यूज किया गया जो स्क्रिप्ट ग्रीक और अरमाइक, ठीक है। ये कंधार अफगानिस्तान, एक्चुअली कंधार से एक चीज़ लास्ट वीडियो में मैंने गंधार के बारे में बोला था कि इंडिया में पड़ती है, ठीक है। इंडिया एक्चुअली मैं एंशियंट इंडिया की बात कर रहा था, तो एंशियंट इंडिया अगर देखोगे तो एंशियंट इंडिया जो है वो आपको मतलब अभी जो इंडिया है उससे काफ़ी अलग था, ठीक है। उसको इंडियन सब कंटिनेंट मतलब बोलोगे आप एंशियंट टाइम पे, तो उसमें काफ़ी अलग अलग कंट्री जैसे कि अभी जो बट गई है, जैसे पाकिस्तान हो गई, नेपाल, बांग्लादेश वगैरह वगैरह, तो आप देखोगे कि वो सारा जो है सब कंटिनेंट में ही इंक्लूडेड था। तो उस टाइम पे मैं कंधार के बारे में जो बोल रहा था, मैं एंशियंट इंडिया की बात, एक्चुअली मैंने इंडिया बोल दिया तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि एंशियंट इंडिया की मैं बात कर रहा था। तो एंशियंट इंडिया जो कि मतलब इंडियन सब कंटिनेंट है उसमें गंधार आता था, बट गंधार अभी आप देखोगे तो वो इंडिया में नहीं पड़ता है, ठीक है। तो आप उसको थोड़ा मतलब देख लेना, मैं इंडिया बोला हूँ तो ये नहीं कि आप ये नहीं समझना कि अभी की इंडिया की बात कर रहा हूँ, एंशियंट इंडिया की बात कर रहा हूँ, इंडियन सब कंटिनेंट की बात कर रहा हूँ, ठीक है। इंडियन सब कंटिनेंट अगर आप मतलब नहीं समझ पा रहे हो, उसके बारे में नहीं पता है, तो पहले वीडियो जो मतलब हिस्ट्री का जो फर्स्ट वीडियो है उसमें आप देखोगे कि मैंने इंडियन सब कंटिनेंट के बारे में बताया। मैंने ये भी बोला था कि एंशियंट इंडिया की जब भी बात होगी तो आप ये समझना कि इंडियन सब कंटिनेंट की बात हो रही है, ठीक है, अभी की इंडिया की बात नहीं हो रही है। तो वो थोड़ा सा था कि गंधार या फिर सब सिंधु जो मैंने बोला था कि इंडिया में, तो ऐसा नहीं है, इंडियन सब कंटिनेंट की बात कर रहा था मैं, मैंने मेंशन नहीं करा इसलिए मैं यहाँ पे बोल देता हूँ ताकि वो थोड़ा सा मतलब आप माइंड में अगर इंडिया लेके चलोगे तो गलत हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि गंधार जो है अभी पाकिस्तान अफ-, अफगानिस्तान रीजन में देखने को मिलता है, ठीक है। आगे देख लेते हैं, देवदत्त रामकृष्ण भंकर, एक मिनट, भंडारकर, ठीक है, भंडारकर, देवदत्त रामकृष्ण भंडारकर, इन्होंने एक बुक लिखी, ठीक है, उस बुक का नाम क्या था, अशोका। तो वो बुक जो इन्होंने लिखा है उसको पब्लिश किया गया था 1925 एडी में, और इस बुक में ये इस ये जो बुक लिखा गया है यह फुल्ली बेस्ड है इंस्क्रिप्शंस ऑफ अशोका, ठीक है। ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन आपको ध्यान में रखना, अशोका बुक किसने लिखी, तो देवदत्त रामकृष्ण भंडारकर, ठीक है। आगे देख लेते हैं, आगे है Dasharath Nagarjuni cave inscriptions. Dasharath कौन थे? दशरथ जो थे वो ग्रैंड सन थे अशोका के, तो उनके बारे में उनका एक नागार्जुनी केव इंस्क्रिप्शन है। वो कहाँ है? नागार्जुन हिल में ये है और सिचुएटेड नागार्जुनी हिल कहाँ है? जहानाबाद बिहार में पड़ता है, ठीक है। ये देख लो आप फिगर, ये केव का फिगर है। जैसे केव में लिख दिया इंस्क्रिप्शन तो उसको केव इंस्क्रिप्शन बोलेंगे, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना, ये केव है, ठीक है, जहानाबाद में पड़ता है नागार्जुनी केव। और इस, इसको प्राकृत लैंग्वेज में लिखा गया है और स्क्रिप्ट कौन सा है? ब्राह्मी स्क्रिप्ट है, ठीक है। ये देख लो आप, केव के दीवार पे अंदर जो देखने को मिलेगा आपको इस तरह से, ये प्राकृत लैंग्वेज है। अगर आप पढ़ पा रहे हो तो आप देख सकते हो, ठीक है, मतलब समझ सकते हो, बाकी तो प्रॉब्लम है। तो देख लेते हैं आगे, ठीक है। ये केव हो गया और केव की दीवारों पे इन्होंने लिखा है, ठीक है। दशरथ के बारे में मैं बता रहा हूँ। दशरथ जो थे वो कौन थे? वो थे ग्रैंडसन ऑफ अशोका, ठीक है। तो इनके मतलब इनके बारे में दिया हुआ है कि इस इंस्क्रिप्शन के हिसाब से अभी जो हम लोगों ने देखा कि नागार्जुनी केव इंस्क्रिप्शन, उसके उसमें जो लिखा हुआ था केव की दीवारों पे, तो उस इंस्क्रिप्शन के हिसाब से आप देखोगे अकॉर्डिंग टू द इंस्क्रिप्शन कि तीन केव जो है, क्या क्या नाम है, वह वपिका, देन गोपिका और वदिथिका, ठीक है। ये तीन केव इन्होंने मतलब दशरथ ने क्या करा था, डोनेट किया था, ठीक है, दान में दे दिया था किसको, आजीविका के मोक को। आजीविका जैसे बुद्धिज्म जैनिज्म धर्म है ना, उसी तरह आजीवा आजीविका भी थी। तो आजीविका के जो मोक लोग थे, ठीक है, फॉलोअर लोग जो थे आजीविका के, उनको दे दिया था इन्होंने, ठीक है, डोनेट कर दिया था। तो वो किस लिए, तो रेनी सीजन में क्या होता था, वो लोग एक्चुअली वो लोग आ, मतलब घर में तो रहते नहीं थे, तो इस कारण से उनके रहने के लिए कुछ जगह चाहिए था, तो उन्होंने केव दे दी ताकि रेनी सीजन में क्या हो सके, उस केव में वो लोग रह सके, ठीक है। ये आज के लिए था। तो बाकी आपको जैसा लगे आप बता सकते हो और लाइक कर सकते हो। लाइक करने से थोड़ा सा मोटिवेशन होता है कि हाँ आपको अच्छा लग रहा है। अगर आप मतलब लिख पा रहे हो, कमेंट कर रहे हो, तब तो ज़्यादा ही बेटर है, क्योंकि आप बता रहे हो कि हाँ ये मतलब कैसा है, मैं मेहनत कर पा रहा हूँ कि नहीं और समझाने में सक्षम हूँ कि नहीं, ठीक है। तो बाकी आपके पास अगर टाइम नहीं है तो आप लाइक कर सकते हो ताकि मैं समझ पाऊँ कि हाँ मैं मतलब मेहनत कर पा रहा हूँ और चीज़ें आपको समझ में आ रही हैं, आपके लिए हेल्पफुल हो रहा है, ठीक है। तो फीडबैक दोगे तो अच्छा होगा। बाकी थैंक यू, बाय।